Welcome to the fourth episode of UpSwing your Concept series. इस एपिसोड के अंदर एक इरोडो बुक की बहुत ही प्यारी सी प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे। इवन एक क्रोटो में भी गिवन है। एक सिलेंडर है जिसे आपने एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखा हुआ है, वहाँ से एक स्ट्रिंग को कनेक्ट किया है जिसकी लेंथ कैपिटल एल, और स्ट्रिंग के दूसरे एंड पे एक पॉइंट मास है जिसको आपने वेलोसिटी दी है V naught perpendicular to the length, और आपको पता है ना कितने टाइम के बाद में ये डिस्क या सिलेंडर को हिट कर जाएगा। आप में से बहुत लोगों ने करेक्ट आंसर निकाल लिया होगा और इसका काफ़ी जगह आपको मिल भी जाता है। I will try to present a simple solution of this problem. Let's begin. किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का आइडिया लेने का बेस्ट तरीका होता है कि एक बार आप चेक करो कि एक्चुअल में क्या हो रहा है। तो यहाँ पे एक स्ट्रिंग कनेक्टेड है इस डिस्क से, और इसको जो आपने वेलोसिटी दी है वो बेसिकली लेंथ के परपेंडिकुलर दी है, और एक एंड आपके पास यहाँ पे कनेक्टेड है। अब जैसे ये मास आगे जाएगा, ये जो स्ट्रिंग है ना, ये it will start winding on this disc और इस सिलेंडर, ठीक है। तो थोड़ी देर के बाद में अगले मोमेंट पे आपको नज़ारा कुछ ऐसा दिखेगा कि आपका पॉइंट ऑब्जेक्ट यहाँ आ गया और इस पे जो एक फोर्स लगेगा ना टेंशन की वजह से, मान लेते हैं वो है टेंशन टी। इस मोमेंट पे टेंशन लगेगी इस तरीके से टी, और एक यहाँ पे वेलोसिटी होगी, और अभी भी जो वेलोसिटी है ना ये टेंशन के परपेंडिकुलर होगी या टेंशन वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगा। और टेंशन यदि परपेंडिकुलर है तो इसकी स्पीड तो कभी चेंज ही नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन चेंज होगी। क्या चेंज होगी? डायरेक्शन चेंज होगी। और ये जो लेंथ है कैपिटल एल, ये बाद में थोड़ी कम होके हो जाएगी स्मॉल एल। लेंथ आपकी कम होके क्या हो जाएगी? Small L. और ये जो सेंटर से मान लेते हैं ये डिस्टेंस है स्मॉल एक्स, हर एक मोमेंट पे ये एंगल हमेशा 90 डिग्री रहेगा, ये एंगल भी हमेशा 90 डिग्री रहेगा, लेकिन एक्स आपके पास कम होता रहेगा और स्मॉल एल भी कम होता रहेगा। फाइनली एक्स की वैल्यू हो जाएगी स्मॉल are और स्मॉल एल की वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो, तब जाके वो हिट करेगा। बस इसी चीज़ को तब देखना है। अब देखते हैं मैथमेटिकली अपन इस पर क्या और बात कर सकते हैं। अपन इस ट्राइंगल के अंदर इस एंगल को यदि थीटा मान लेते हैं तो आगे वाला एंगल 90 माइनस थीटा और ये एंगल दोबारा से थीटा हो जाएगा। और अपन इस we not का यदि एक कंपोनेंट ले एक्स वाले लाइन पे, तो वो कंपोनेंट आएगा हमारे पास we not sine theta.
और ये v naught sine theta x की लाइन पे है, तो यही आपके पास x को चेंज होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और x हमारा यहाँ पे कम हो रहा है, so this can be written as minus of d x by d t. X जो डिक्रीज हो रहा है उसके लिए v sin theta responsible है, v cos theta से तो x सिर्फ रोटेट हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे साइन थीटा इस ट्राइंगल में देखेंगे तो साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज लिख सकते हैं। अब बस क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा v naught small r d t is equal to x d x. Now integrating both side. Story की स्टार्टिंग में जब टाइम ज़ीरो था तो मान लेते हैं कि x की वैल्यू थी एक्स नॉट, बाद में मैं एक्स नॉट की वैल्यू पुट कर दूंगा। और किसी टाइम t पे जब आपका x क्या हो जाएगा, ये टाइम टी नॉट जब आपका ये पार्टिकल हिट करेगा, जब हिट करेगा तो x कितना हो जाएगा, स्मॉल आर के इक्वल। तो ये वैल्यू है। यहाँ पे तो सब कुछ कांस्टेंट है, वी नॉट और स्मॉल आर, अंदर क्या बचेगा, सिर्फ वन बचेगा। वन का इंटीग्रेशन टी के रिस्पेक्ट में t, upper limit minus lower limit, तो ये टी नॉट। इधर x का integration x square by two. अब अपने को इसमें लिमिट पुट करनी है, लिमिट पुट करनी है, ठीक है भाई लिमिट पुट करते हैं। ये v naught small r t naught minus one by two, limit देखो ये आ जाएगा small r square minus x naught, तो एक्स नॉट का स्क्वायर, और एक्स नॉट क्या था स्टार्टिंग में ये वाली एक्स की वैल्यू है ना, और स्टार्टिंग में एक्स की वैल्यू क्या थी उसको लिखा जा सकता है ना, एक्स की वैल्यू का स्क्वायर को लिखा जा सकता है r square plus capital L square, ठीक है। इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो टी नॉट जो मिलेगा वो लिखा जा सकता है capital L square divide by two times v naught small r. यही हमारा आंसर है।